नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। आइए दोस्तों, हम बात करते हैं कि यदि आप दूध पीकर कहीं जाते हैं यात्रा पर या कहीं इंटरव्यू पर तो यह कैसा होता है। तो दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि दूध पीकर कहीं जाने से क्या होता है। दोस्तों, यदि आप किसी इंटरव्यू पर या कहीं यात्रा पर या किसी भी जगह पर दूध पीकर ना जाएँ, क्योंकि दूध पीकर कहीं जाना बहुत ही अशुभ माना जाता है। और इसलिए इसे अशुभ माना जाता है कि दोस्तों, यदि आप दूध पी कर के जाते हैं और जिस कार्य के लिए जाते हैं वह काम अधूरा ही रह जाता है और पूरा नहीं होता है। आप जिस काम में जाएँगे उस काम में या तो रास्ते में रुकावट आ जाएगी, नहीं तो आपकी गाड़ी ख़राब हो जाएगी, नहीं तो दोस्तों आप जिस कार्य के लिए वहाँ पहुँच भी जाते हैं उस कार्य को किसी न किसी बहाने से रुक ही जाना है। तो दोस्तों, दूध पीकर किसी यात्रा या किसी भी शुभ कार्य के लिए ना जाएँ, क्योंकि दूध बहुत ही अशुभ होता है पी कर के जाना। दोस्तों, सेहत के लिए तो दूध बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन यह किसी शुभ कार्य के लिए बहुत ही अशुभ माना जाता है, जो सारे शुभ कार्यों को रोक देता है और आपको असफल बना देता है। हो सकता है आपको बहुत बड़ा क्षति का भी सामना करना पड़े, जो आपसे असहनीय हो और आप उस क्षति से संभल ना पाएँ। तो दोस्तों, यदि आपको दूध पीना हो तो शाम को ही पिएँ, सुबह में भूल कर भी कहीं यात्रा पे जाने या कहीं घर से बाहर निकलने से पहले दूध का सेवन ना करें, नहीं तो आपके लिए बहुत ही अशुभ हो जाएगा। यदि आपको कहीं जाना हो तो दोस्तों आप दही खाकर जाएँ, आपका कार्य पूर्ण रूप से संपूर्ण हो जाएगा और आपके कार्य में सफलता मिलेगी और आप खुशी खुशी वापस लौटेंगे। तो दोस्तों, याद रहे, आप हमेशा कहीं भी जाएं।
भूल करके भी दूध का सेवन ना करें, जो आपके जीवन को हमेशा हमेशा के लिए या बहुत बड़ा क्षति में डाल दे। उस कार्य को आप कभी भूल कर भी ना करें और ना ही कभी भूल कर के दूध पिए। दोस्तों, दूध यात्रा के लिए बहुत ही अशुभ माना जाता है और बहुत ही खराब इसका प्रकोप माना जाता है। तो दोस्तों, आप दूध के प्रकोप से बचें और हमेशा खुश रहें।